तो दोस्तों, हाल ही में यूनाइटेड नेशन की तरफ से भारत को लेकर एक ऐसा रिपोर्ट जारी किया गया जिसके बाद भारत को काफी अधिक क्रिटिसाइज किया जा रहा है। बेसिकली यूनाइटेड नेशन के इस रिपोर्ट में बताया गया है कि भारत के द्वारा साल 2021 से Myanmar को करीब करीब 421 Crore मतलब 421 Crore रुपए के हथियार सप्लाई किया गया। दोस्तों, यूनाइटेड नेशन के इस रिपोर्ट के बाद एक तरीके से इस ट्रेड को डेथ ट्रेड का नाम दिया गया और भारत को काफी अधिक क्रिटिसाइज किया जा रहा है। रिपोर्ट को उठाने के बाद कई सारे जगहों में, खास करके कुछ वेस्टर्न मीडिया हाउस में बताया जा रहा है कि भारत के द्वारा एक ऐसे देश के साथ हथियारों का ट्रेड किया गया जहां पे डेमोक्रेसी नहीं है और ह्यूमन राइट का वायलेशन किया जा रहा है और भारत के तरफ से इस तरीके का ट्रेड करना सही नहीं था। अब आप लोगों को पता होगा कि Myanmar के अंदर मिलिट्री के द्वारा सत्ता के ऊपर कब्जा किया गया है और उसके बाद Myanmar के अंदर कई तरीके की घटना घटा है, जिनमें कई सारे ऐसे रिपोर्ट भी है जिसमें साफ-साफ दिखाया गया कि किस तरीके से Myanmar के द्वारा पब्लिक के ऊपर अत्याचार किया जा रहा है। अब दोस्तों, इसी घटना को केंद्रित करके कई सारे देशों में भारत के खिलाफ काफी नेगेटिव प्रोपेगेंडा किया जा रहा है और ये भी बताया जा रहा है कि भारत अगर ऐसे हथियारों का सप्लाई करेगा तो एक तरीके से Myanmar के अंदर जो ह्यूमन राइट वायलेशन हो रहा है उसको भी भारत की तरफ से समर्थन देना ही होगा। दोस्तों, Myanmar के अंदर पॉलिटिकल सिचुएशन बिगड़ने के बाद जब Myanmar के आर्मी के द्वारा सत्ता के ऊपर कब्जा किया गया तो यूनाइटेड नेशन की तरफ से एक तरीके से Myanmar के ऊपर कई सारे मामलों को लेकर प्रतिबंध लगाया गया। और खाली दोस्तों अगर देखा जाए तो यूनाइटेड नेशन नहीं बल्कि कई सारे देश जिनमें अमेरिका और यूरोप के देश है वो भी Myanmar के ऊपर प्रतिबंध लगाते हुए Myanmar के साथ किसी भी तरीके के बिजनेस डील को नहीं कर रहा है। हालांकि दोस्तों, भारत के हथियारों के सप्लाई को लेके जो रिपोर्ट आया है इसे लेके अब तक भारत की तरफ से कोई पुष्टि नहीं आया है, पर यह क्रिटिसिज्म केवल मात्र भारत को लेके ही किया जा रहा है, जबकि अगर देखा जाए तो Myanmar के साथ बिजनेस तो अभी भी कई सारे देश कर रहा है, इवन बड़े मात्रा में हथियारों का सप्लाई तो कई सारे अन्य देश भी कर रहा है, जिनमें दोस्तों अगर देखा जाए तो चाइना Myanmar के कोको आइलैंड को भी डेवलप कर रहा है और रिपोर्ट के मुताबिक चाइना इसे असल में भारत के खिलाफ अपने एक मिलिट्री बेस के रूप में इस्तेमाल करना चाहता है। और दोस्तों, ऐसे में अगर भारत Myanmar के साथ रिश्ते को नॉर्मलाइज नहीं रखता है और यूनाइटेड नेशन और कुछ वेस्टर्न देशों के कहने पे चलता है तो Myanmar संपूर्ण रूप से चाइना के पल्ले में चला जाएगा और कोको आइलैंड अगर चाइना के हाथ लग गया तो ये भारत के लिए काफी खतरनाक सिचुएशन होगा। और दूसरी तरफ अगर चाइना इसे मिलिट्रीली इस्तेमाल करता है तो भारत का सिक्योरिटी संपूर्ण रूप से कॉम्प्रोमाइज हो सकता है। पर दोस्तों, यूनाइटेड नेशन के किसी भी रिपोर्ट में चाइना को लेकर कोई क्रिटिसिज्म नहीं किया गया क्योंकि ये यूनाइटेड नेशन जैसे संस्था को सूट नहीं करता। अब दोस्तों, यूनाइटेड नेशन जैसे संस्था असल में कुछ देशों को ही सपोर्ट करता है जिनमें कुछ गिने चुने वेस्टर्न देश है और पैसा मिलता है तो ये चाइना के खिलाफ भी बात नहीं करता। हालांकि दोस्तों, अगर हथियारों के ट्रेड को देखा जाए तो दूसरी तरफ यूक्रेन और रशिया के लड़ाई के अंदर वेस्टर्न देशों के तरफ से भी तो लगातार यूक्रेन को हथियारों का सप्लाई किया जा रहा है, पर इसमें किसी भी तरीके का कोई क्रिटिसिज्म नहीं है क्योंकि ये उन देशों के द्वारा किया जा रहा है जो कि तथाकथित डेवलप्ड कंट्री है और यूनाइटेड नेशन के परमानेंट मेंबर भी है। दूसरी तरफ चाइना भी लगातार रशिया को हथियार दे रहा है, जिसका इस्तेमाल रशिया के द्वारा यूक्रेन के खिलाफ किया जा रहा है। अब इसके ऊपर भी कोई क्रिटिसिज्म नहीं है, लेकिन अगर भारत केवल मात्र 421 Crore रुपए के हथियारों का सप्लाई Myanmar को किया है, जिसे लेकर अब तक उस तरीके से कोई प्रमाण नहीं दिया जा सका, लेकिन उसका क्रिटिसिज्म भी है और उसे लेके मीडिया में हल्ला भी मचाया जा रहा है। अब दोस्तों, वेस्टर्न देशों के दोगलापन और यूनाइटेड नेशन के दोगलापन को अगर देखा जाए तो यूनाइटेड नेशन के तरफ से एक तरीके से आप कह सकते हैं कि यूक्रेन को जो वेस्टर्न देशों के द्वारा हथियार दिया जा रहा है उसे समर्थन भी दिया जा रहा है, और दूसरी तरफ वेस्टर्न देश जो लगातार यूक्रेन को हथियार दे रहा है, जिसका इस्तेमाल यूक्रेन लड़ाई में इस्तेमाल कर रहा है, हालांकि यूक्रेन इन हथियारों को केवल मात्र रशिया के खिलाफ इस्तेमाल कर रहा है, तो यहाँ पे वेस्टर्न देशों का इसमें कोई भी ऑब्जेक्शन नहीं है। और दोस्तों, वेस्टर्न देश तो यूक्रेन को ऐसे ऐसे हथियारों का सप्लाई भी किया है जो एक तरीके से किसी अन्य देश को करना भी उचित नहीं है और लड़ाई के दरमियान तो कतई करना उचित नहीं है। दोस्तों, यूक्रेन को अगर हथियारों का सप्लाई नहीं होता तो एक तरीके से ये जो लड़ाई है ये रुक सकता था। इवन रशिया भी एक हद तक आके लड़ाई को रोकने के लिए तैयार भी हो गया था, लेकिन अमेरिकी प्रेसिडेंट जो बिडेन की तरफ से यूक्रेन का दौरा करके वहां पे खड़े होकर रशिया को जो धमकी दिया गया उसके बाद ये लड़ाई और भड़क गया। अब दोस्तों, यूक्रेन को चाहे जिस तरीके का भी हथियार दिया जाए और यूक्रेन चाहे उसे जिस तरीके से भी इस्तेमाल करे, लेकिन हथियारों का मतलब ही होता है तबाही फैलाना और हथियारों का इस्तेमाल का मतलब है जान और माल का नुकसान। मतलब इससे भी जान और माल का नुकसान हो रहा है, लेकिन इसे लेके यूनाइटेड नेशन की तरफ से कोई रिपोर्ट नहीं आता है और ना ही इसका क्रिटिसिज्म किया जाता है। बाकी रहा डेमोक्रेसी का सवाल, तो यहाँ पे दोस्तों पाकिस्तान जैसे देश में भी डेमोक्रेसी नहीं है और कई सारे मिडिल ईस्ट के ऐसे देश भी है जहाँ पे राजतंत्र चलता है और किसी भी तरीके का प्रजातंत्र या प्रजा का कोई भूमिका नहीं है, पर वहाँ पे भी वेस्टर्न देशों की तरफ से हथियारों का सप्लाई किया जाता है। इवन यमन के लड़ाई में भी जो हथियारों का इस्तेमाल हो रहा है वो भी वेस्टर्न देशों का सप्लाई किया हुआ हथियार ही है। ऐसे में दोस्तों यूनाइटेड नेशन ह्यूमन राइट और डेमोक्रेसी को लेकर कोई रिपोर्ट जारी नहीं करता है, क्योंकि यहाँ पे इन हथियारों का ट्रेड उन्हें सूट करता है। पाकिस्तान को भी लगातार अमेरिका यूरोप के देशों की तरफ से कई सालों तक हथियार दिया गया और तब भी हथियार दिया गया जब पाकिस्तान के अंदर मिलिट्री शासन था। और दोस्तों इन हथियारों का इस्तेमाल पाकिस्तान लगातार भारत के अंदर आतंकी गतिविधियों को बढ़ावा देने के लिए करता रहा, लेकिन कभी इसे लेकर यूनाइटेड नेशन की तरफ से तो क्रिटिसिज्म नहीं किया गया। और इससे आप लोगों को ये अंदाजा लग गया होगा कि किस तरीके से भारत के हथियारों के ट्रेड को लेकर ही केवल मात्र यूनाइटेड नेशन को परेशानी है और बाकी दुनिया में चाहे कुछ भी हो जाए और उससे कितने भी लोग मारे जाए, इससे यूनाइटेड नेशन को कोई फर्क नहीं पड़ता।